Hello everyone, welcome to my channel, I am Rehana and this video में हम करने जा रहे हैं chapter 2 whole numbers में addition on number lines, subtraction on number lines and multiplication on the number lines ठीक है तो हम देखेंगे कि addition, subtraction and multiplication हम number line पे कैसे कर सकते हैं तो पहले है addition on number lines, हमने एक example लिया है 3 plus 4 is equal to what इसको करने के लिए हमने लिए है 2 number lines, इसको हम two ways में कर सकते हैं first है 3, तो हम 3 से start करते हैं, इसके लिए हम 4 steps आगे जाएंगे 1, 2, 3, 4 यानि plus 1 plus 2, sorry plus 1 plus 1 plus 1 plus 1 1, 2, 3, 4 हो गए न 4 तो हमारा answer होगा 7 ठीक है इसी को हम ऐसे भी कर सकते हैं, अगर ये 3 plus 4 की बजाए 4 plus 3 लिखा होता तो हम इसको ऐसे कर सकते थे, हम 4 से start करते हैं और हम 3 step आगे जाते 1, 2, 3, plus 1 plus 1 plus 1, तो हमारा answer क्या आता? 7 तो आप देख सकते हैं कि दोनों तरह से हमारा जो answer है वो 7 ही आएगा तो 3 plus 4 is equal to 7, answer is 7, ठीक है? Now, second is subtraction on the number line, यहां हमने लिया है example 7 minus 5, ठीक है? तो हम, इसमें हम change नहीं कर सकते, 7 minus 5 different होता है, 5 minus 7 different होता है, इसलिए जो इसमें दिया हुआ है, उसको हम single number line पे ही करेंगे, एक ही तरहीका इसको करने का, 7 से start करेंगे, और minus 5 है, तो हम 5 steps back जाएंगे, यानि कि left side को जाएंगे, 1, 2, 3, 4, 5, minus 1, minus 1, minus 1, minus 1, minus 1, 1, 2, 3, 4, 5, 7 minus 5 हो गया, तो हमारा answer क्या आया? 2, तो 7 minus 5 क्या होगा? 2, अब है, multiplication on the number line, ओके, इसको भी हम, दो तरीकों से कर सकते हैं, 4 into 3, इसको हम हमेशा 0 से start करते हैं, प्लस में हम क्या करते थे, जो number हमें आगे दिया होता था, हम उससे start करते थे, लेकिन multiplication में हम क्या करेंगे? multiplication में हमें start करना है 0 से, या तो हम 4, 4 के 3 steps लेंगे, या तो हम 3, 3 के 4 steps लेंगे, यानि अगर यहाँ पे लिखा है 4, तो हम 4 के 3 steps लेते हैं, यानि 0 से लेकर 4 तक, फिर 4 से लेकर 8 तक, फिर 8 से लेकर 12 तक, यानि यहाँ पे प्लस 3, प्लस 4, प्लस 4, प्लस 4, आंसर क्या आ गया? 12, ठीक है? और इसी तरह से हम इसको कर सकते हैं, 4, 4 के 3 steps लेकर, यह तो 3 steps लेते हैं में, 3, 3 के 4 steps लेकर, 0 से लेकर 3 तक, 1 step, 3 से लेकर 6 तक, 2 step, 6 से 9 तक, 3rd step, और 9 से लेकर, 12 तक, 4th step, ठीक है? तो 4 इंटू 3 is equal to 12, दोनों ही condition में हमारा आंसर क्या आ रहा है? 12 आ रहा है, ओके तो 4 इंटू 3 is equal to 12. इस वीडियो में इतना ही, thanks for watching this video, next वीडियो में हम अगला topic discuss करेंगे, thank you!